नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, Rajasthan university of health sciences के द्वारा MSc nursing entrance exam आज कंडक्ट करवाया गया था टेंथ ऑफ दिसंबर को। इसकी आंसर की है वो रिलीज हो चुकी है। आपके कितने क्वेश्चन यहाँ पर राइट हैं, कितने रॉन्ग हैं, ये आप मिलान कर सकते हैं। हालांकि आपको बता दें कि RUHS के द्वारा जो MSc nursing entrance exam conduct करवाया गया था उसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो अगर आपके कोई भी क्वेश्चन अगर रॉन्ग होता है तो उसमें आपका कोई भी नंबर नहीं कटने वाला है। चलिए डिस्कस करते हैं। टोटल 120 मिनट का ये पेपर आपका हुआ था, जैसा कि आप सभी जानते भी हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन था, अलग-अलग वहाँ पर आपके थे, आपका जो क्वेश्चन आएगा आप मैच कर सकते हैं। कैपेसिटी ऑफ गाल ब्लेडर आपसे पूछा गया है, तो इसके अंदर आप सभी जानते हैं जो कैपेसिटी है वो यहाँ पर 50 एम एल होती है। सेकंड है जो वॉल्यूम जो कि हार्ट पंप करता है ईच वेंट्रिकल में, ईच हार्ट बीट में, उसको अपन क्या बोलते हैं। तो ये इजी टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसको अपन स्ट्रोक वॉल्यूम बोलते हैं। Total number of cervical, thoracic and lumbar vertebra हैं वो कितनी होती हैं, तो ये आपको बताना था। राइट आंसर 24 होने वाला है यहाँ पर। इसके अलावा मसल्स ऑफ जो इंस्पिरेशन है वो सभी है, केवल एक को छोड़ के। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होने वाला है इंटरनल जो इंटरकोस्टल मसल्स हैं। इसके अलावा ग्लूकोनियोजेनेसिस है वो किसके द्वारा डिक्रीज किया जाता है, तो ये वेरी इजी लेकिन कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, इंसुलिन के द्वारा। इस बार जो MSc NURSING का जो पैटर्न रखा गया है RUHS के द्वारा वो थोड़ा सा हटके रखा गया है, क्योंकि बेसिक क्वेश्चन यहाँ पर ज़्यादा पुटअप किए गए हैं। बेनेडिक्ट जो टेस्ट है साथियों वो किसके लिए वीकली पॉजिटिव आता है ये आपको यहाँ पर बताना है, किसकी एक्शन के कारण होता है, तो ये यूरिक एसिड के कारण होता है। Steaming of maternal material, sorry साथियों, material at hundred degree centigrade for twenty minutes for three consecutive days, तो इसमें यहाँ पर ये क्या टाइप का है आपको बताना होगा, और यहाँ पर इसका जो आंसर है वो आपके सामने है, इसका आंसर है बी। इसके अलावा free living microbes that live on dead और decline organic matter are known as, इनको अपन क्या बोलते हैं, स्पेरोफाइट्स बोलते हैं। इसके अलावा the patient of following blood group है हाईएस्ट टेंडेंसी ऑफ गैस्ट्रिक कार्सिनोमा किस टाइप के ग्रुप को होता है, तो होता है ग्रुप ए को। इसके अलावा increase uric acid level are found in, uric जो एसिड है उसका लेवल किस डिजीज में आपको बढ़ावा मिलता है, तो वो है गाउट। इसके अलावा observation is the method of किसका मेथड है, ये डाटा कलेक्शन का है। मम्मी रेसिस्टेंस आर यूज किसके लिए अपन करते हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं स्मॉल चिल्ड्रन के लिए अपन करते हैं। वन एम एल किसके इक्विवेलेंट होता है ये आपको बताना। मैक्रो ड्रॉप की अगर बात करें तो 15 मैक्रो ड्रॉप के इक्वल होता है। What position best for assessment के लिए कौन सी पोजीशन होती है, तो हाई फाउलर पोजीशन होती है। इसके अलावा नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है, what is the term use for the high pitch sound. Musical जो साउंड होता है रेस्पिरेटरी में, उसके लिए अपन क्या टर्म यूज में करेंगे? वीजिंग साउंड उसको अपन बोलते हैं। Interpretation of the data collection about the patient presents, इसको अपन क्या बोलते हैं? असेसमेंट ऑफ द पेशेंट। इसके अलावा it refers to the preparation of the bed with a new set of linen, उसको अपन क्या बोलते हैं यहाँ पर? बेड मेकिंग। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, priorities of planning in nursing process is done by, किसके द्वारा डन होती है? तो वो अपन मास्लो जो हायरार्की है ह्यूमन नीड का, उसके अकॉर्डिंग अपन प्रिपेयर करते हैं। Which of the following is most likely to validate that a client is experiencing intestinal bleeding, क्या है तब आपको लगेगा कि भी हाँ इसको अंदर कहीं ना कहीं इंटरनल ब्लीडिंग हो सकती है इंटेस्टाइन की। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर होने वाला है सेमी सॉफ्ट टार कलर जो स्टूल आ रहा है, इसका मतलब है कि इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग कहीं ना कहीं इंटरनल ऑर्गन में हो रही है। इसके अलावा जो ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर पूछा गया है, जो स्मॉल रेस्पिरेशन है is increase respiratory rate, increase depth, fainting, laboured breathing, cause in, किसके अंदर ये आपको देखने को मिलता है इस प्रकार का जो रेस्पिरेशन का जो पैटर्न है डायबिटिक कीटो एसिडोसिस में देखने को मिलता है। The pioneer of the modern nursing कौन है यहाँ पर? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होने वाला है फ्लोरेंस नाइटिंगेल। नेक्स्ट है which of the pulse is palpate to see the effectiveness of CPR. अब यहाँ पर अडल्ट और चिल्ड्रन नहीं दिया गया है और ऐसी कंडीशन जब भी होती है तो आपका राइट जो आंसर होता है वो कैरोटिड पल्स हो जाता है। इसके अलावा द बॉइलिंग जो पॉइंट है, वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट होता है साथियों हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following technique involve in the sense of sight के अंदर अपन क्या काम में लेते हैं? इंस्पेक्शन। नेक्स्ट है विच, सॉरी साथियों, what percentage of protein contribute to the total energy in Indian diets के अंदर कितनी प्रोटीन है जो अपना योगदान देता है वो है इसमें टेन टू फिफ्टीन अपन डाइट में इंक्लूड करते हैं। Example for the micro nutrient, तो माइक्रो न्यूट्रिएंट का मतलब आती है साथियों आपको समझ जाना है कैल्शियम, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट जो फैट्स होते हैं ये सारे मैक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं। Follicular high hyperkeratosis also called as, इसको अपन क्या बोलते हैं यहाँ पर बोलते हैं फायरेनोडर्मा। नेक्स्ट है deficiency of vitamin D in adult, तो अडल्ट के अंदर क्या कॉज करता है? ओस्टियोमलेशिया। विटामिन जो सी है उसका रिच जो सोर्स है वो क्या होता है साथियों? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं उसमें आंवला होने वाला है। After marriage if the wife residence in her husband house, descent and property is trace through the male line, the system is known as, तो इसको अपन बोलते हैं patriarchal family. Other term for multi generational जो फैमिली है उनके लिए अपन क्या टर्म में काम लेंगे? एक्सटेंडेड फैमिली। यहाँ पर सी आपका राइट आंसर है। थर्टी टू का है in which of the following type of the system is is a person is right and rank in the society determined by His birth into a particular group. तो इसके अंदर आपका राइट आंसर होएगा caste system. When people change their position in social hierarchy is called, इसको अपन बोलते हैं साथियों social mobility. Which of the following does not influence mental health को कौन इन्फ्लुएंस नहीं करता है? तो यहाँ पर इसने बताया एजुकेशन नहीं करता है। नेक्स्ट अगर देखिए साथियों यहाँ पर आपको कोई भी अगर आंसर में ये लग रहा है कि इसका ये आंसर नहीं है, इसका ये आंसर होना है, तो इसके लिए भी आप ऑब्जेक्शन अपना डाल सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है excessive worrying, muscles tension, headache है, स्वेटिंग है, टायर्डनेस है, ट्रिमलिंग है, तो ये सभी जो हैं ये किसके सिम्टम हैं? जनरलाइज्ड एंजाइटी डिसऑर्डर की। Which of the following is not true about the id, तो इसके बारे में कौन सा ट्रू नहीं है? It deal with our conscience. Next है a rope in a dark room, तो ये तो साथियों देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत टाइम आता है इसके अंदर और ये क्वेश्चन लगभग रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, तो इल्यूजन इसका आंसर होने वाला है। नेक्स्ट आपका आंसर है pharmacodynamics is the study of, किसकी स्टडी कर रहा है साथियों? What the drug does to the body. Next है the prefer route of administration in an unconscious जो पेशेंट है उसको अपन किस रूप से देते हैं? इंट्रावेनस रूप से देते हैं, ओरली अपने को अनकॉन्शियस पेशेंट पे ट्राई नहीं करना है। नेक्स्ट है the following is generally the drug of choice in typhoid, तो ड्रग ऑफ चॉइस टाइफॉइड में आपसे पूछा गया है तो सिप्रोफ्लोक्सिन यहाँ पर राइट आंसर होने वाला है। The following is use in round worm, जो इन्फेस्टेशन होता है इसके अंदर आपको कौन सी ड्रग यूज में करते हैं अपन, तो आप सभी जानते हैं albendazole. Priority nursing intervention in the immediate post gastroscopy किसी की हुई है तो उसके तुरंत बाद अपन यहाँ पर क्या NURSING प्रायोरिटी रखने वाले हैं, तो इसका राइट आंसर है गैग जो रिफ्लेक्स है, कोई भी फ्लूइड एडमिनिस्टर करने से पहले अपन एक बार चेक करेंगे। The most common site of occurring peptic ulcer in stomach में कहाँ होते हैं, तो पाइलोरिक पोर्शन में होते हैं। Which type of solution is commonly used for the fluid replacement, अगर कोई पेशेंट वन का है तो उसके अंदर अपन सबसे पहले हार्टमान जो सॉल्यूशन है वो यूज करते हैं, और हार्टमान सॉल्यूशन का दूसरा नाम आप सभी को पता होना चाहिए। 45 जो क्वेश्चन है ये पूछा गया है कि कोई नर्स है, Ramya is suction tracheostomy tube of an adult patient during the procedure the catheter appear to attach to the tracheal wall and create a pulling sensation, what is the best action for the nurse to take. तुरंत क्या लेना चाहिए, उनको लग रहा है कि ट्रेकिया कहीं ना कहीं, अ, इसके, अ, टच हो गया है और उसको अपन क्या कर रहे हैं, प्रेशर साइज कर रहे हैं, तो यहाँ पर अब क्या कर देना चाहिए, release the suction by opening the vent. ये बहुत अच्छी प्रैक्टिस रहेगी यहाँ पे। Which of the following respiratory complication is most common after surgery के बाद जो सबसे पहले होता है, जो मोस्ट कॉमन में आता है वो आता है एटेलेक्टेसिस। रेस्पिरेटरी रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वो होती है Any disturbance that block the transmission of nerve impulse from S A node downward, तो इसको अपन क्या बोलते हैं, हार्ट ब्लॉक बोलते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following is the most specific marker for the diagnosis of acute myocardial infarction, troponin अपन यहाँ पर काम में लेंगे। Blood group which is the not likely to be present in baby born to mother with O positive and father with A negative blood group, तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ए बी पॉजिटिव होने वाला है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि immediate management of choice to restore BP and peripheral circulation, यहाँ पर अपन आरएल देते हैं पेशेंट को तुरंत इमीडिएट के लिए। ग्लासगो कोमा स्केल में सब कुछ होता है लेकिन यह नहीं होता है, क्या नहीं होता है साथियों, सेंसरी जो रिस्पॉन्स है वो नहीं होता है। पार्किंसंस जो डिजीज़ है वो किसके द्वारा कोज की जाती है, degeneration of the substantia nigra depleting dopamine production. What is the first thing a nurse should assess to determine the presence of neurological changes, तो इसका सबसे पहले जो पता चलता है वो लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस से चलता है। The most common complication after acute M I क्या होता है साथियों, ये होता है dysrhythmia. When the patient is on the mechanical ventilation के ऊपर है, और which of the following equipment should be kept ready at bed side, तो देख लीजिए साथियों यहाँ पर जो आपका मैनुअल रिसक्सिटेशन बैग होना चाहिए क्योंकि कभी भी मशीन में प्रॉब्लम आ सकती है। इसके अलावा which of the following nursing action is in most essential for a patient with an endotracheal tube, तो इसका राइट आंसर होने वाला है monitoring proper placement of the tube every two H R. Next है the nurse understand that the patient diagnosed with pulmonary embolism, तो अब इसके लिए क्या करना चाहिए, सबसे पहले आईवी हिपेरिन जो सोडियम है वो स्टार्ट कर देना चाहिए। The most common cause of acute appendicitis है उसका क्या होता है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर जो इन्होंने माना है वो ए माना है। नेक्स्ट है साथियों, the nurse understand that urine flow through a Foley's catheter by the principle of, तो ये ग्रेविटी के थ्रू काम करता है। Which of the following does not support the vagina, कौन सपोर्ट नहीं करता है, तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ब्रॉड लिगामेंट है जो कि यूट्रस को सपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट है softening of the lower uterine segment, तो ये कौन सा साइन होता है, आपका हेगर साइन होता है। What is the characteristic violet discolouration of the vagina during pregnancy होता है, तो इसको अपन चैडविक साइन बोलते हैं। What is the total weight gain during pregnancy में मे बी की 10 से 12 मानते हैं, लेकिन यहाँ पर 10 के जी वेट इन्होंने सही माना है। After delivery the uterus become a pelvic organ at may be की टू वीक्स, टू वीक यहाँ पर जो है वो राइट आंसर माना जाएगा। Which of the following, following does not cause the sub involution of the uterus, तो यहाँ पर आएगा कंप्लीट पेरिनियल टीयर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a twenty five year old primigravida present at eight week of gestation with hyperemesis, तो कौन सा इसके अंदर इंक्लूड नहीं होगा उसके ट्रायड में? हाइपरइमेसिस का जो ट्रायड है उसके अंदर इंक्रीज एपिटाइट नहीं होता है। अकॉर्डिंग टू आई सी एम आर, जो आई सी एम आर है उसके जो सीवियर अगर एनीमिया होता है तो वो किससे कम होने पर अपन बोलते हैं, उसको अपन बोलते हैं seven gram per D L. What is the average requirement of iron in the third trimester के अंदर बढ़ जाती है तो six to eight M G per day. Next है, under the national anaemia prophylaxis programme how much element iron should all pregnant and lactating mother receive? कितना? कम से कम hundred M G of element iron होना चाहिए। Which of the following is not one of the danger sign of preeclampsia? कौन सा नहीं है? पेन एब्डोमन नहीं है। इसके अलावा नेक्स्ट जो क्वेश्चंस के जो आंसर्स हैं वो आपको सेकंड पार्ट में देखने को मिलेंगे। धन्यवाद साथियों, वीडियो को शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए।